तो दोस्तों आज है फोर्थ अप्रैल 2024। बाजार में आज काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी हमें देखने को मिला, जहां पे निफ्टी 50 अपना ऑल टाइम हाई 22,619 पॉइंट पे टच करते हुए क्लोजिंग दिया 22,500 के ऊपर आके 22,514 पॉइंट पे लगभग 0.36% तेजी के साथ। अब सवाल ये उठता कि कल यानी इस हफ्ते की आखिरी दिन में क्या होगा, जानेंगे इस वीडियो में। साथ में share market से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट लेटेस्ट अपडेट आपके साथ मैं शेयर करूंगा, साथ में ग्लोबल मार्केट का हालचाल, एफएसडीएस का डेटा और मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट कल मार्केट प्रेडिक्शन। तो रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी को प्लीज वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना और खास करके आखिरी तीन मिनट इस वीडियो का वो बहुत इंपॉर्टेंट है जिसमें हम मार्केट को एनालिसिस करेंगे, उसको मिस मत करना। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं मार्केट एनालिस्ट द्वारा क्या स्टेटमेंट दिया कल फ्राइडे के दिन बाजार किस तरह मूव कर सकता है। तो इस टॉपिक को कवर किया एल के पी सिक्योरिटीज तरफ से एक एनालिस्ट ने। इनके अकॉर्डिंग आज की डेट पे निफ्टी 50 जिस लेवल के ऊपर क्लोजिंग दिया वहां पे दोस्तों एक हैंगिंग मैन पैटर्न, ये जो पैटर्न है हैंगिंग मैन पैटर्न यहाँ बिल्ड किया निफ्टी, ठीक है, और उसके साथ साथ indicating a potential bearish reversal in short term. तो इनके अकॉर्डिंग थोड़ा बहुत हमें कमजोरी आगे आने वाले टाइम पे देखने को मिल सकता है। तो सबसे पहला सपोर्ट जोन इनके द्वारा मेंशन किया 22,300 के आसपास, अगर ये लेवल ब्रेक हुआ तो नीचे की तरफ इस लेवल तक जा सकता है। एट द सेम टाइम ऊपर की तरफ अगर मूव किया तो लगभग बाईस हज़ार छः सौ से लेकर बाईस हज़ार साढ़े छः सौ एक ऊपर की तरफ, अ, रेजिस्टेंस मिल सकता है। बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है कि कल बाजार किस तरफ मूव करेगा, प्लीज़ अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू है कमेंट बॉक्स में बताइए कमेंट करके। ओके, तो सेम टॉपिक को कवर किया एक दूसरे एनालिस्ट ने अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू रखा, technical view. Nifty needs to move above 22,600, जो कि आज शुरुआत में हमने देखा था, ओपन ही हुआ था इस लेवल के आसपास और उसके बाद कुछ मिनटों के अंदर लेवल टच किया, फिर से नीचे गिरावट धड़ाम से। For up trend to continue. साथ ही साथ इनके द्वारा भी दो इंपॉर्टेंट ऊपर की तरफ टारगेट या रेजिस्टेंस मेंशन किया, एक बाईस हज़ार छः सौ से लेकर बाईस हज़ार सात सौ, नीचे की तरफ जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन अगर मूवमेंट हुआ नीचे की तरफ गिरा तो उस केस में बाईस हज़ार चार सौ तक जा सकता है, ठीक है। ओके, तो दोस्तों कल एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट आएगा सुबह की 10 बजे, वेट करना बिकॉज आरबीआई की एमपीसी की मीटिंग के आउटकम निकलेगा। मैं आपको थोड़ा टाइमिंग वगैरह दिखा देता हूँ ताकि आपको थोड़ा अच्छे से याद रह जाए। तो देखिए ये मीटिंग शुरुआत हुआ था थर्ड अप्रैल यानी कल से, येस्टरडे से 3 दिन का मीटिंग, कल, आज और कल, मतलब टुमारो। कल दोस्तों फिफ्थ अप्रैल जैसे कि आप देख सकते हो फ्राइडे के दिन लगभग वही सुबह के 10 बजे पे इस मीटिंग का आउटकम निकलेगा और लगभग नून तक ऑलमोस्ट 12 बजे के आसपास तक दोस्तों इसका प्रेस कॉन्फ्रेंस चलेगा। मतलब जो प्रेस के सामने जो हमारे, अ, गवर्नर साहब हैं शक्तिकांत दास सर, उन्होंने अपना जो स्टेटमेंट रखेगा कि आगे क्या किया जाएगा, इकोनॉमिक ग्रोथ के बारे में, इन्फ्लेशन रेट के बारे में, कब रेट कट होगा, रेट कट होगा या नहीं होगा, क्या उम्मीद है, ये सब कुछ आपको दे-, देखने को मिलेगा। आप सभी को मैं रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, कल जैसे ही आउटकम निकल जाएगा सबसे पहले मैं आपको इसी चैनल के ऊपर वीडियो के थ्रू शेयर कर दूंगा। सबसे पहला वीडियो दोस्तों इसी टॉपिक के ऊपर आएगा, ठीक है। तो कल वेट करना, जरूर इसके ऊपर वीडियो आएगा। ओके नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट शेयर है, ये ऐसे आप देख सकते हैं, ये निफ्टी का शेयर है हीरो मोटोकॉर्प। इसके ऊपर आईटी डिपार्टमेंट ने टोटल 605 करोड़ का दोस्तों यहाँ पे नोटिस दिया है, टोटल 605 करोड़ का। इसके ऊपर मैं बोलूँगा कल नोटिस, अ, मतलब यहाँ पे नज़र रखिए। उसके बाद देखिए एचडीएफसी बैंक की शेयर में आज एक्चुअली बिजनेस का अपडेट बहुत ही शानदार था, बहुत ही दमदार था, जिसके कारण बड़े कंपनी के शेयर होने के बावजूद भी लगभग तीन परसेंट ज़्यादा मूव किया। मैं आपको थोड़ा सा <laughs> दिखाना चाहता हूँ कि कैसा परफॉर्म किया, तो आप देख ही सकते हो कंपनी के जो ग्रॉस एडवांस एग्रीगेटेड लगभग पहुंच चुका है 25.08 लाख करोड़ पे, जो कि यहाँ पे, अ, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 55.4% के आसपास ग्रोथ देखने को मिला। ये तो कुछ भी नहीं है। अब सबसे जो इंपॉर्टेंट ग्रोथ हुआ है इस पर्टिकुलर सेगमेंट पे, ये देखिए HDFC bank domestic retail loan surge 108% year on year basis पे, और आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते इसका एडीआर वर्जन अभी कहाँ पे चल रहा है, मैं आपको दिखाऊंगा, ध्यान से देखिए। और रूरल बैंकिंग लोन के अंदर 24.6% के आसपास हमें ग्रोथ देखने को मिला। कॉर्पोरेट एंड होलसेल लोन के अंदर 4.1% की ग्रोथ देखने को मिला। यानी ओवरऑल बात करें इस बार बिजनेस का अपडेट काफ़ी शानदार हुआ। तो ज़्यादातर एनालिस्ट का मानना यही है कि इस क्वार्टर में बहुत अच्छा कंपनी परफॉर्म कर सकता है। क्वार्टर फोर की रिजल्ट की मैं बात कर रहा हूँ। आज के डेट पे दोस्तों बहुत सारे और भी डोमेस्टिक इकोनॉमिकल डेटा आउट हुआ, जैसे कि इंडिया की पीएमआई ग्रोथ, यहाँ पे मैं आपको थोड़ा दिखाता हूँ, इस बार एकदम पीक पोजीशन पे पहुंच चुका, मतलब हाईएस्ट आप बोल सकते हो। जैसे कि देखिए the number in March went up 61.2, last month February पे था 60.6, तो मतलब अगर आप देखा जाए मंथ ऑन मंथ बेसिस पे बहुत अच्छा हमें दोस्तों इस बार ग्रोथ देखने को मिला, ठीक है, एकदम हाईएस्ट पोजीशन पे पहुंच चुका है। उसके बाद आप देख लीजिए, अच्छा मोदी जी की तरफ से जैसे कि मैं वीडियो की थंबनेल पे मेंशन किया कि मोदी जी की बड़ा बयान, तो आज की डेट पे जैसे कि आपको मालूम है कि सामने चुनाव है और चुनाव के पहले यहाँ पे अलग-अलग जगह पे मोदी जी अपना अपना जो स्टेटमेंट दे रहा है, तो यहाँ पे मोदी जी एक स्टेटमेंट देते हुए कुछ ऐसा कहा है कि देखिए हमारे जो तीसरे, मतलब अगर मोदी जी तीसरी बार के लिए यहाँ पे चुन जाता है मतलब एज ए पीएम, तो उस केस में इंडियन इकोनॉमी जो है 2030 के भीतर भीतर लगभग 6.69 दोस्तों ट्रिलियन डॉलर पे पहुंच जाएगा, यानी इनके अकॉर्डिंग अप्रॉक्सीमेटली दुगने के आसपास पहुंच सकता है। आपके जानकारी के लिए मैं बताना चाहता हूं कि आज की डेट पे, अ, इंडियन इकोनॉमी का साइज है टोटल 3.51 ट्रिलियन डॉलर के आसपास, यानी दुगना हो सकता है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि मतलब ये क्या लॉजिकली सही है या थोड़ा बहुत टफ है या बहुत टफ है, जो भी आपको लगता है कमेंट करके बताइए। मैं आपको थोड़ा एक छोटा सा, अ, यहाँ पे मतलब हेल्प कर देता हूँ कि अगर ऐसा होना है सच में तो उस केस में इंडियन इकोनॉमी हर साल 15% वाइज दोस्तों ग्रोथ होना पड़ेगा, तभी जाके ये पॉसिबिलिटी होगा कि 2030 के अंदर जो इंडियन इकोनॉमी है लगभग 6.69 ट्रिलियन डॉलर के आसपास पहुंच सकता है। बात एट द सेम टाइम ये भी है कि देखिए मोदी जी है तो कुछ भी मुमकिन हो सकता है, है कि नहीं, क्योंकि पास्ट कुछ समय पर हमने देखने, देखा था बहुत कुछ हमें अचीवमेंट देखने को मिला था। तो यहाँ पे एक्चुअली मोदी जी जो रिसेंट टाइम में बहुत एक इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दे रहा है कि मोदी की गारंटी, मोदी की गारंटी, तो इस बेसिस पे भी यहाँ पे एक गारंटी किया है, ठीक है, मतलब पूरे देशवासी के सामने। ओके, बाकी दोस्तों आपका क्या स्टेटमेंट है प्लीज़ कमेंट के थ्रू बताइए। तो आज की डेट पे देखिए जो अभी यूएस मार्केट में पोजीशन काफ़ी अच्छा ने-, देखने को मिला। डाउ जोन्स की बात करें 0.44 परसेंट ऊपर पहुंच चुका है। नैस्डैक की बात करें एट द सेम टाइम 1.06% की तेज़ी। तो अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा दोस्तों, कल आज जैसे कि आईटी सेक्टर में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे ऊपर नीचे देखने को मिला, तो कल एक अच्छा खासा मूवमेंट हमें आईटी सेक्टर में भी देखने को मिल सकता है। एट द सेम टाइम यूएस की 10 साल की बॉन्ड डील में कोई गिरावट नहीं, कोई बहुत बड़ा तेज़ी भी नहीं, ऑलमोस्ट फ्लैट मूवमेंट यहाँ पे ट्रेड करा है। But at the same time दोस्तों ब्रेंट क्रूड के अंदर भी कोई बहुत बड़ा गिरावट नहीं। और जैसे कि मैं आपको पास्ट काफ़ी दिनों से बार बार बोल रहा हूँ कि एक बहुत बड़ा हेडेक, बहुत बड़ा सरदर्द दोस्तों बन सकता है पूरे दुनिया के लिए, बिकॉज यहाँ पे अगर मतलब रोका नहीं गया ब्रेंट क्रूड की प्राइस को, ठीक है, तो कहीं ना कहीं इन्फ्लेशन बहुत हद तक बढ़ सकता है और उस केस में जो रेट कट की उम्मीद वो उम्मीद ही रह जाएगा। विप्रो लिमिटेड एडीआर वर्जन की बात करें 2% ऊपर फिलहाल पहुंच चुका है। Infosys एडीआर की बात करें लगभग 1% के आसपास ऊपर। और सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों एचडीएफसी बैंक की एडीआर वर्जन लगभग साढ़े छः परसेंट से ज़्यादा सिक्स पॉइंट फोर फोर परसेंट ऊपर पहुंच चुका है। आईसीआईसीआई बैंक की एडीआर वर्जन में zero point six zero percent की तेज़ी। आप क्योंकि देखिए Uh, क्या बोलते हैं, एचडीएफसी बैंक की वेटेज निफ्टी फिफ्टी में सबसे ज़्यादा, ये तो हम सभी को मालूम है, और जिसके चलते गिफ्ट निफ्टी भाई साहब बहुत ऊपर पहुंच चुके हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, ये अपडेट है रात के दस बज के सत्ताईस मिनट का। और ये देखिए अभी गिफ्ट निफ्टी कहाँ पे चल रहा है, ये देखिए, अरे इधर ये देखिए बाईस हज़ार सात सौ अठारह पॉइंट पे। तो मतलब आज निफ्टी फिफ्टी जिस लेवल के ऊपर क्लोजिंग दिया उससे लगभग 200 पॉइंट से ज़्यादा दोस्तों ऊपर ट्रेड करे कौन, गिफ्ट निफ्टी, है ना। ओके, अब चलिए हम थोड़ा सा देख लेते हैं एफ एस डी एस का डेटा। पर उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए, बिकॉज देखिए एकदम ही फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी पैसा नहीं लगता और फ्री में आपको एक अच्छा कॉन्टेंट मिल जाता है। तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब करके जरूर रखना। ओके, तो दोस्तों आज की डेट में मतलब दुख की बात यह है कि डी एस द्वारा भी एफ एस द्वारा भी सेलिंग ही देखने को मिला। डी एस ने टोटल सेल किया कितना, आठ सौ तिरानवे करोड़ के शेयर, और एफ एस ने टोटल सेल किया एक हज़ार एक सौ छत्तीस करोड़ के शेयर। मतलब आज बड़े इन्वेस्टर्स द्वारा दोस्तों सेलिंग देखने को मिला। और इसके पीछे देखिए एक बहुत बड़ा यहाँ पे कांड हुआ है, मैं आपको थोड़ा शॉर्ट में एक्सप्लेन कर देता हूँ। एक्चुअली जैसे कि आपको मालूम होगा कि इसराइल और गाजा पट्टी में इधर बहुत ज़्यादा यहाँ पे मतलब जंग चल रहा है, वहाँ पे गोलाबारी चल रहा है। ये सबके बीच में इसराइल की ठीक उत्तरी भाग में, मतलब नॉर्थ साइड में दोस्तों सीरिया नाम करके एक देश है, और वहाँ पे दोस्तों इसराइल ने जाके बम्बार्डमेंट किया। और यहाँ पे जो सुनने को आ रहा है कि वहाँ पे एक ईरानियन जनरल था, उनको भी दोस्तों मार दिया गया। और इससे रिलेटेड देखिए इंडिया, इंडिया के जो टॉप डिप्लोमेट्स हैं उनके तरफ से थोड़ा बहुत यहाँ पे कॉशन जताया कि देखिए India concerned by Israeli attack on Iranian embassy in Syria. और आपके जानकारी के लिए दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, सीरिया और ईरान के बीच में एग्रीमेंट साइन हुआ। जैसे कि आपको मालूम है कि नेटो, नेटो ये मैं आपको थोड़ा लिख के देता हूँ, थोड़ा ध्यान से सुनना मेरे बात को। नेटो की अंदर जो सारे कंट्रीज़ है उसमें एक देश के ऊपर हमला मतलब पूरे नाटो मेंबर के अंदर हमला, ये एग्रीमेंट के ऊपर है। ठीक सेम दोस्तों सीरिया के साथ भी ईरान का एक एग्रीमेंट है कि सीरिया के ऊपर हमला मतलब ईरान के ऊपर हमला कंसिडर किया जाता है। और अभी देश भर में मतलब पूरे वर्ल्ड में दोस्तों ये न्यूज़ चलाया जा रहा है कि देखिए Iran to attack Israel within forty four, forty eight hours, massive preparation for the mega strike under way. तो दोस्तों अगर ऐसा हो गया ना, ये इसराइल और हमास तो कुछ भी नहीं है, मतलब ये दुनिया एक और बड़े जंग देखने को मिल सकता है, ठीक है। और बिल्कुल ही देखिए मार्केट के लिए अच्छी बात नहीं है, है कि नहीं। और जिसके चलते आज जहाँ पे पूरे दुनिया भर की मार्केट में बहुत अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला, चाहे एशियन मार्केट की बात करें, यूरोपियन मार्केट की बात करें, पर इजरायली टॉप इंडेक्स में 1.72% की गिरावट में क्लोजिंग देखने को मिला। खैर दोस्तों सारे न्यूज़ कवर कर लिया, अब चलिए मैं आपको सीधा टेक्निकल एनालिसिस पे लेके चलता हूँ। ओपन कर लिया निफ्टी फिफ्टी की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न। अब मेरे बात को बहुत अच्छे से ध्यान से सुनना, बिकॉज यहाँ पे बहुत छोटे छोटे जो सेकंड में बहुत इंपॉर्टेंट मैं पॉइंट डिस्कस करूंगा, तो इसको ध्यान से सुनना, ठीक है। तो देखिए आज की रेट में निफ्टी फिफ्टी जिस लेवल के ऊपर क्लोजिंग दिया, यहाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, बिकॉज लास्ट कुछ टाइम से हमने देखा था कि इसी लेवल के आसपास बार बार रेजिस्टेंस बेल्स कर रहा था, ठीक है, और उसके ऊपर आके आज क्लोजिंग दिया। But at the same time आज की रेट पे शुरुआत में जिस लेवल पे पहुंचा था वहां से गिरावट भी हुआ था, ये भी आपको भूलना नहीं चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हो ये जो बॉटम आज टच किया, ये लास्ट तीन, ये देखिए लास्ट तीन दिन का एकदम लोएस्ट पोजीशन है। मैं आपको थोड़ा और जूम करके दिखाता हूँ। ये आज का कैंडल आप देख सकते हो, ये आज का कैंडल है, है ना। तो लास्ट तीन दिन का कैंडल ये एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया। लास्ट तीन दिन का कैंडल की जो बॉटम है आज की डेट में देखिए एकदम एकदम नीचे पोजीशन पे टच किया, एकदम बॉटम पे, ठीक है, ऊपर भी टच किया, नीचे भी टच किया। तो जिस वजह से यहाँ पे जो आज बहुत ही वाइड रेंज पे निफ्टी ट्रेड किया। तो कल देखिए दो इंपॉर्टेंट कंडीशन हो सकता है। सबसे पहले देखिए बाईस हज़ार, वही पुराने हमारे जो लेवल्स बाईस हज़ार पाँच सौ, ये लेवल अगर टूट गया तो उस केस में देखिए मार्केट में थोड़ा वॉलेटाइल, थोड़ा बहुत गिरावट होने का चांस है। अगर इस लेवल के ऊपर टिक गया निफ्टी फिफ्टी, उस केस में देखिए बम्पर तेजी हो सकता है। तो मैं यहाँ पे आपको दो कंडीशन बताया। बाईस हज़ार पाँच सौ फिर से क्रूशियल रोल रहेगा कल मार्केट में। कल अगर इसके ऊपर टिक गया तो मतलब तेज़ी होगा, अगर टिक नहीं पाया तो फिर से गिरावट होगा। एट द सेम टाइम देखिए आज बैंक निफ्टी के अंदर भी दोस्त, अच्छा यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा बैंक निफ्टी आज अच्छा मूव दिया है ना। बैंक निफ्टी देखिए लास्ट कुछ दिनों पे अड़तालीस हज़ार के ऊपर टिक गया था, तो बैंक निफ्टी भी कल देखिए अड़तालीस हज़ार के ऊपर अगर टिक जाता है तो उस केस में एक अच्छा मूवमेंट दे सकते हैं। तो दोस्तों बाकी जो भी अपडेट होगा कल मैं आपको फटाफट शेयर कर दूंगा, और साथ ही साथ कल एमपीसी मीटिंग सुबह के दस बजे पे, वो मिस मत करना, और चैनल के साथ जुड़े जरूर रहना, अपडेट आपको शाम के वक्त आ जाएगा, ठीक है। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। कोई भी आपका क्वेरीज है, कोई डाउट्स है, फिर से क्लियर कीजिए कमेंट करके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।